फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया, मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर, अब उनके माबाप बहुत परिशान है कि ये चश्मा कैसे उतरे, मोटे मोटे चश्मे हैं छोटे बच्चों, तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो, सवेरे सोकर उठो और मुँका थूक आँख में लगाओ, काजल की तरह से, तो बच्चों ने चालू कर दिया, बच्चे बहुत भोले होते हैं, सीधे होते हैं, कोई भी बात अगर समझ में आए तो करते हैं, अब आपको हैरानी होगी कि चश्मे उतर गए, सिर्फ ये लार लगाने आप भी करके देख लीज़े, जिनको भी चश्मे, बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे, आपको थोड़ा देर में उतरेंगे, लेकिन उतर जाएंगे, उम्र ज़्यादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा, कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाए आँखों की रोशनी बढ़ानी है तो मूँ की लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए काजल की तरह से और एक बताता हूँ एक बीमारी आती है जिसको हम कहते है कंजक्टिवाइटिस आँखों की बीमारी है अक्सर उसमें आँखें लाल हो जाती है आँखों में बहुत जलन होती है जैसे खून उतराया हो आँखों में वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयूर्वेट की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आए तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूँ की लार लगाना 24 घंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कहां गए 24 घंटे में ठीक होते है अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है आठ साल का है उसका मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ उसकी आँखे टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं बहेंगापन उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिल्कुल बीच में सेट हो रहे तम मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वेग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि यह लार में क्या है एक्च्वली इसका एक्टिव इंग्रेडियंट क्या है तो उन्होंने का भाईया जितने एक्टिव इंग्रेडियंट मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बता है मिट्टी में अठारे एक्टिव इंग्रेडियंट्स है लार में वो सब के सब है इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है बेश कीमती है इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते हैं और दो चार बाते बता दू क्या-क्या रोग और ठीक कर सकते हैं आपके शरीर में कोई दाग हो गया धबा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है न उस पर नियमित रूप से सबेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है छे-ाट महीने में धगा धबा बिलकुल साफ हो जाए जले हुए का धबा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है या काला दाग हो गया या फलाना हो गया या ढिमाका हो गया एकजीमा हो गया मान लो खराब बीमारी की बात करूँ एकजीमा हो गया एकजीमा पर रोज सुबह की लार लगाई है मालिश करते रही है छे-ाट महीने के बाद देखिएगा साफ और एक्जीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है सोराइसिस वो भी ठीक होती है इसी लार्स बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफत का इलाज है फोकट का इलाज बागबट जी ने जितने भी इलाज बताए है सब फोकट के और मुफत के बाहर जाने की जरूरती नहीं है तो आप स्किन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए आखों की बीमारियों में इसका एक्सपरिमेंट करिए घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर एक्सपरिमेंट करिए फोड़े फिंसियों पर इसका experiment करिए, मैंने ये चारो experiment किये, बहुत अच्छे result है आप भी करिए, result आपको भी मिलेंगे, बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया, आप दूसरों का भी कम कराईए